Hello friends, welcome back to my channel JSSC wallahjssc। चलिए दोस्तों, JSSC je exam से रिलेटेड हम लोग टॉपिक कवर कर रहे हैं क्वेश्चन। तो आज हम लोग का पार्ट होगा न्यूमेरिकल करेंगे आज और उसका formula based question देखेंगे, ठीक है। का-, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन आ रहे हैं यहाँ से न्यूमेरिकल से, आपको पता ही होगा जैसा कि जैसे, ठीक है। तेईस तारीख के एग्जाम में काफ़ी न्यूमेरिकल आए हुए थे, ठीक है। न्यूमेरिकल क्वेश्चन हो गया, स्टेटमेंट वाला, स्टेटमेंट वाला दो क्लास करवा चुके हैं, नहीं देखेंगे जाकर देख लीजिए, क्योंकि JSSC je के नाम से एक प्लेलिस्ट बना हुआ है यहाँ पे, ठीक है। उस पर जाइए और सारा वीडियो को देख, देख डालिए, देख डालिए, ठीक है। जब आपका एग्जाम नहीं है तब तक देखिए, आपको फ़ायदा ही फ़ायदा मिलने वाला है, ठीक है। तो चलिए आज हम न्यूमेरिकल देखते हैं, न्यूमेरिकल उसका फार्मूला देखते हैं, बेसिक बेसिक कौन सा है, पार्ट वन देखेंगे न्यूमेरिकल और फार्मूला पार्ट वन। हम लोग डेली ऐसे करेंगे, जब तक आपका एग्जाम नहीं होगा तब तक देखते रहिए, आपका सिलेक्शन का चांसेस बढ़ जाएगा आपको, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों, तो आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए यदि नए होंगे चैनल पे तो, ठीक है। और JSSC je जितना भी प्लेलिस्ट बना हुआ है उसमें से जीके जीएस भी डाले हैं, स्टेटमेंट वाला प्रॉब्लम डालें और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टॉपिक वाइज डालें, सब देख डालिए, काफ़ी शानदार है और काफ़ी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम लोग वो सब SSC je का पूरा प्रीवियस ईयर है और ईएससी का प्रीवियस ईयर है और मिड जी का बुक, बुक से है, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग पता ही होगा जैसा कि, तो देख डालिए तो फ़ायदा ही फ़ायदा होगा आपको। चलिए पहला क्वेश्चन, ये स्टील बॉल ऑफ मास एक के, वन के जी स्पेसिफिक हीट दिया हुआ है इतना, स्पेसिफिक हीट का यूनिट देख लीजिए तो किलो जूल पर के जी सेंटीग्रेड, ध्यान दीजिए, हो सकता है एग्जाम में पूछ दे। Is at temperature of sixty degree temperature, ठीक है। It is dropped into one K G of water at इतना, the final state, state temperature बताना आपको, ठीक है। तो ये चीज़ आप एम सी डेल्टा टी लगाना, इसका मतलब कि mass M C delta T mass of ball C of ball into delta T is equal to mass of क्या लगाना, mass of water C of water. कहने का मतलब M C, M C delta T formula आपको दिमाग में होना चाहिए, ठीक है। आप यहाँ से लगा दीजिए, मास ऑफ बॉल कितना दिया हुआ है, एक दिया हुआ है और जीरो पॉइंट चार सी दिया हुआ है, डेल्टा टी कितना होगा साठ माइनस टी, और मास ऑफ वाटर कितना है वन होता है, और सी डब्ल्यू वाटर कितना था फोर पॉइंट वन एट, इसको आपको याद रखना है, four point one eight specific heat water का होता है, ठीक है। और टेम्परेचर डिफरेंस ये होता है। तो यहाँ से टी निकाल लीजिए, एम सी डेल्टा टी देख लीजिए फार्मूला, इस टाइप का क्वेश्चन बन रहे हैं एग्जाम में। तो तेईस पॉइंट पाँच डिग्री सॉल्व करके देखिएगा इसको, ये आ जाएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब फार्मूला आपको दिमाग में रखना है एम सी डेल्टा टी, तो इसका कौन सा होगा, A, A is the right answer होगा, ठीक है। ये सिलेंडर कंटेंट वॉल्यूम दिया हुआ है of ideal gas at pressure of one bar, ठीक है। This gas is compressed in a reversible isothermal process till its pressure increase to इतना बार। तो आइसोथर्मल प्रोसेस बोल रहा है, इसका मतलब आइसोथर्मल प्रोसेस का वर्क आपको पता ही होगा क्या होता है, P one V one ln P two P two upon P one ही होता है, P one V one ln P two one P one, ध्यान रखना है आपको, ये formula होता है आइसोथर्मल का, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो पी वन कितना दिया हुआ है, एक बार, तो किलो पास्कल में कितना हो जाएगा एक बार का, तो सौ हो जाएगा, आपको कन्वर्जन तो पता ही होगा, ठीक है। एक bar is equal to hundred kilo pascal, ठीक है। तो वी वन के पी वन हो गया, वी वन कितना दिया हुआ है पाँच, ln P two upon P one मतलब कितना पाँच सौ अपॉन सौ लगाना है आपको, पाँच हो जाएगा यहाँ पे, तो कितना होगा पाँच सौ इधर हो गया, और लॉन फाइव का वैल्यू कितना होता है, तो लॉन फाइव का वैल्यू बताना आपको, <laughs> लॉन फाइव का होता है वन पॉइंट सिक्स होता है, ठीक है, अप्रोक्स मान सकते हैं। तो इसको कैलकुलेट कीजिएगा तो इसका आंसर आपको आठ पॉइंट आठ सौ चार पॉइंट सात आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए लॉन फाइव कैसे याद रखना है, लॉन पाँच का पूछा तो वन पॉइंट छः अप्रोक्स कर सकते हैं आपको, हालांकि पॉइंट में और कुछ होता है। चलिए लॉन सिक्स का कैसे याद रखना है, तो सिक्स पूछा है तो वन पॉइंट सेवन एक बढ़ा देना, ठीक है। लॉन फाइव सिक्स एक बढ़ा देना है, वन पॉइंट सिक्स, लॉन सिक्स पूछेगा तो वन पॉइंट सेवन, चलिए लॉन सेवन पूछेगा तो वन पॉइंट टू या दो बढ़ना है, वन पॉइंट एट या नाइन भी कर सकते हैं, अप्रोक्स आपका रिजल्ट देखने को मिल सकता है एग्जाम में, ठीक है। फिर लॉन एट आपको टू, तो इस चीज़ पॉइंट आपको याद रख सकते हैं, एग्जाम में आपको हेल्पफुल मिल सकता है, ठीक है। Ln five one point six, ln six one point seven, ln seven one point nine और लॉन एट टू पॉइंट समथिंग, मतलब टू मान सकते हैं आप लोग, ठीक है। एग्जैक्ट आपको आंसर आ जाएगा। In reversible adiabatic process the ratio बताना T one upon T two का, ठीक है। तो इसका सिंपल आपको रिजल्ट आपको याद रखना, T one upon T two, P two upon P one नहीं होगा, पी वन ही upon P one P two होगा, ठीक है। बस gamma minus one upon gamma, ये रिजल्ट आपको याद रखना है। T T one upon T two is equal to P one upon P two के power gamma minus one upon gamma, इसका आंसर ए हो जाएगा। ये जितना भी क्वेश्चन करवा रहे दोस्तों सारा क्वेश्चन एसएससी में आया हुआ है, ईएससी में आया हुआ है, या फिर देख लीजिए तमिलनाडु पीएससी एई में आया हुआ है, एई जेई पूरा पूरा प्रीवियस ईयर पेपर है, ठीक है। ये लाना बहुत ही जरूरी। चलिए आइसोथर्मल का वर्क डन पूछ रहा है, आइसोथर्मल का वर्क डन पूछ रहा है, क्या होगा बताइए, एक मिनट। चलिए हम्म तो अभी बताएं P one V one ln P one upon P two, ठीक है, अभी बताएं पहले क्वेश्चन में। चलिए एक पॉलीट्रोपिक प्रोसेस माइनस वन दिया हुआ है, इनिशिएट विथ पी और वी जीरो दिया हुआ है, एंड्स दिया, फाइनल कंडीशन दिया हुआ है इतना इतना, तो वर्क डन पूछना है, ठीक है। तो क्या था इसका वर्क डन, पॉलीट्रोपिक का वर्क डन बताना आपको, तो P one V one minus P two V two upon N minus one, ये रिजल्ट आपको याद रखना है, ये पॉलीट्रोपिक का वर्क डन है। कैसे पी वन वी वन तो जीरो दिया हुआ है, तो zero minus P two V two छः सौ इंटू we to कितना zero point zero one upon N minus one, N कितना दिया माइनस वन दिया हुआ है, तो माइनस वन माइनस वन तो कितना हो जाएगा, इसको जब सॉल्व कीजिएगा आपको तो यहाँ से सॉल्व करके देखिएगा तो तीन किलो जूल आंसर आएगा, ठीक है।
मतलब ये रिजल्ट आपको याद रखना है, इसका आंसर बी हो जाएगा। J P S C assistant engineer period दो हज़ार उन्नीस में आ चुका है ये क्वेश्चन। दो के जी ऑफ सब्सटेंसेस रिसीव पाँच सौ kilo joule and undergoes a temperature change from hundred to two hundred, then average specific heat निकालना है, सी निकालना है, ठीक है। तो निकाल लीजिए, कुछ नहीं है। एम सी डेल्टा टी पहले बता चुके हैं, M C delta T, heat कितना दिया हुआ है, हीट पाँच सौ दिया हुआ है, एम कितना दिया हुआ है, एम टू दिया हुआ है, हाँ टू के जी दिया हुआ है, सी निकालना है, डेल्टा टी कितना होगा, हंड्रेड, हंड्रेड ही होगा, क्योंकि दो सौ माइनस इसको दो सौ माइनस सौ, सौ होगा। और इसको दोस्तों केल्विन करने, केल्विन में कन्वर्जन करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि टेम्परेचर डिफरेंस जो होता है ना वो केल्विन में कीजिए या फिर सेल्सियस में, दोनों का रिजल्ट एक ही आना है, इसलिए कि केल्विन में जरूर जरूर नहीं केल्विन में कन्वर्ट करना, बाकी न्यूमेरिकल में केल्विन में कन्वर्ट जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। सी से के में जरूर कीजिएगा तभी रिजल्ट आपको रिजल्ट सही आएगा, ना तो फिर गलत हो सकता है, ठीक है। जहाँ डिफरेंस होगा तो जरूरी नहीं चेंज करना आपको, ये चीज़ दिमाग में रखना, आपको पढ़े होंगे पता होगा ये चीज़ आपको, <coughs> ठीक है। अब यहाँ सॉल्व कर लीजिए, कितना आएगा यहाँ पे सॉल्व करिए दो सौ या तो पाँच सौ डिवाइड बाई दो सौ, तो कितना आएगा टू पॉइंट फाइव, सॉल्व कर लीजिएगा तो इसका आंसर बी आ जाएगा। The perfect gas सत्ताईस degree centigrade temperature is heated at constant pressure so as to triple its volume, ठीक है। <laughs> Constant temperature triple, constant pressure पूछ रहा है, तो कांस्टेंट प्रेशर मतलब देखिए P V equal to N R T होता है, तो कांस्टेंट प्रेशर बोला इसका मतलब V equal to direct T ही होता है। तो यहाँ लगा दीजिए V one upon T one is equal to is equal to V two upon T two लगा दीजिए, ठीक है। <laughs> ये चीज़ लगा के सॉल्व कर लीजिएगा, दिया हुआ सब चीज़ कंडीशन सॉल्व कर देखिएगा, इतना आएगा छः सौ सत्ताईस, सब चीज़ दिया हुआ है, दिया हुआ टी वन दिया हुआ है, वी वन दिया हुआ है, और ट्रिपल कर दिया तो we to दे दिया तो टी टू पूछा है, तो सिंपल ये चीज़ लगाइए V one upon T one equal to V two upon T two, answer आ जाएगा आपका। और दोस्तों पहले जब लगाइएगा तो इसको चेंज कर लीजिएगा, ठीक है, सेंटीग्रेड है इसको केल्विन में चेंज कर लीजिएगा तो आपका आंसर केल्विन में आएगा, फिर सेल्सियस से पूछा तो दो सौ तिहत्तर माइनस कर देना है, ठीक है, ये चीज़ आपको पता होगा शायद। Net work done per K G of mass in polytropic कितना होगा, पॉलीट्रॉपिक बताना आपको, चलिए <laughs> बताइए। तो अभी बताएं numerical, P one V one is equal minus P two V two upon gamma minus one यानी N minus one. When the valve of an evacuated bottle, चलिए open the atmospheric air rushes into it if the atmospheric pressure is इतना किलो पास्कल, ठीक है, एंड इतना वॉल्यूम दिया air enter into the bottle, then the work done by the air, तो कितना होगा बताना है आपको। तो क्या बोला इस, इस, इस टाइप के क्वेश्चन में इवैक्यूएटेड बोतल में पी डी वी लगेगा यहाँ पे, ठीक है, पी डी वी एन होता है, तो पी कितना दिया हुआ है एक सौ एक इंटू डी वी मतलब चेंज इन वॉल्यूम कितना दिया हुआ है चेंज इन वॉल्यूम यही दिया हुआ जीरो पॉइंट छः दिया हुआ है, तो इसको सॉल्व कीजिएगा तो कितना जाएगा, साठ पॉइंट समथिंग किलो जूल। तो इसी टाइप का न्यूमेरिकल बन रहा आएगा दोस्तों, ये ऐसे दो हज़ार अठारह में आया हुआ है, सिंपल सिंपल जो formula बेस, बेस पे हो, ठीक है। ऐसा नहीं पूरा घुमा फिरा देगा, देख इसको देख लीजिए, ये क्वेश्चन बन सकता है ये। हीट एब्जॉर्ब और रिजेक्टेड ड्यूरिंग पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस, तो gamma minus one upon gamma minus N ऊपर आएगा, गामा माइनस एन नीचे आएगा, गामा माइनस वन आएगा, फिर इंटू वर्क डन था। ध्यान दीजिएगा, कन्फ्यूजन इसी में सारा, ठीक है। Gamma minus N upon gamma minus one into work done. चलिए, what is the rise in temperature of अस्सी litre of water, अस्सी लीटर ऑफ वाटर चालीस मिनट में, ठीक है, एक मिनट। चलिए, what is the rise in temperature of अस्सी litre of water in चालीस minute by a heater of two kilo watt if hold the heater energy use to raise the water temperature. तो इसमें क्या लगाना है, heat taken by a water is equal to heat given to the heater, यही लगाना है। तो यहाँ लगा लीजिए एम सी डेल्टा टी लगाइए, एम शुरू का कितना, M C litre, M C four point two होता है इंटू डेल्टा टी, फिर उसका लगा दीजिए heat gain M C delta T दो चालीस सिक्सटी, ठीक है। इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो राइजिंग टेम्परेचर पूछा है ना, तो कितना जाएगा, चौदह पॉइंट थ्री आ जाएगा। चलिए, तो सी ओ पी निकालना, Carnot refrigerator is six, C O P दिया हुआ है, ठीक है। Then the ratio of higher, देखो सी ओ पी क्या होता है, desire effect upon heat supply नहीं होता है, desire effect upon heat supply work net जो भी होता है। तो डिजायर इफेक्ट कितना रेफ्रिजरेटर का टी लोअर होता है, अरे नेटवर्क कितना होता है, T higher minus T lower है होता है सी ओ पी। तो याद रखिए रेफ्रिजरेटर का ही होता है, ठीक है, T lower upon T higher minus T lower. अरे वो हीट पंप को पूछ देगा तो उल्टा हो जाएगा, हीट पंप का क्या होगा, C O P T higher upon T higher minus T lower. तो यहाँ एच आ जाएगा पंप में, और रेफ्रिजरेटर का पूछा तो टी एल आ जाएगा। अब यहाँ के देखिए सी दिया हुआ है, ठीक है, सिक्स दिया हुआ तो रेशियो नहीं निकल जाएगा टी हायर का टी लोअर का, T higher upon T lower का रेशियो, यहाँ एल एल से डिवाइड कर दीजिए, कैसे टी लोअर से डिवाइड कर दिए, यहाँ वन, यहाँ एक आ जाएगा, यहाँ एक आ जाएगा, यहाँ से रेशियो निकल के आ जाएगा, कितना आएगा सेवन टू सिक्स। इंपॉर्टेंट है और आसान भी है। चलिए, engine operate between temperature of 900 kelvin and T two दिया हुआ है, another engine in between T two and 400 kelvin, both equal, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। इक्वल वर्क पूछ रहा है यहाँ, यदि इक्वल वर्क पूछ देगा तो सिंपल अर्थमेटिक में लगा देना है टी टू निकालने के लिए, क्या मतलब T one plus T two upon two, तो नौ चार तेरह ना, हाँ तो नौ चार तेरह डिवाइड बाई छः सौ पचास केल्विन। ये इक्वल वर्क पूछ दिया तो इक्वल इफिशियंसी कर देगा तो अंडर रूट में कर देना है T one into T two.
ध्यान देना है। इक्वल इफिशियंसी बोलेगा तो अंडर रूट में दोनों को जो टेम्परेचर दिया उसको प्रोडक्ट कर देना है, और इक्वल वर्क बोलेगा तो दोनों का अर्थमेटिक मीन मतलब T one plus T two upon two ऐसे कर देना, जो टेम्परेचर दिया हुआ है उसका निकाल लेना है। तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा इस पर, ठीक है। तो कितना होगा, A is the right answer. इस टाइप का क्वेश्चन बन रहे हैं एग्जाम में। चलिए गिब्स फेज निकालना है तो क्या होता है, degree of freedom F is equal to C minus P ये प्लस टू, ये रिजल्ट होता है। तो यहाँ देख लीजिए F is equal to C minus P plus two, तो ये इसका आंसर डी हो जाएगा। ड्राइनेस फ्रैक्शन, फ्रैक्शन निकालना है आपको, क्या निकालना है, ड्राइनेस फ्रैक्शन। तो कितना होता है ड्राइनेस में, मास ऑफ वेपर ये ना होता है upon mass of vapour plus mass of water. तो बताइए मास ऑफ वेपर कितना दिया हुआ है, मास ऑफ वेपर पचास किलो और स्टीम वन पॉइंट फाइव प्लस पचास, इसको सॉल्व कीजिएगा तो आएगा देखिए zero point nine seven one, ठीक है। Latent heat of vaporization of water at critical point important है। Latent heat of vaporization of water at critical point zero होता है। Without the use of super heater ये boiler produces steam of about कितना, बिना सुपर हीटर यूज किए हुए बॉयलर कितना स्टीम प्रोड्यूस करता है, तो ninety eight percent of dryness fraction, कितना ninety eight percent of dryness fraction. A small steam vessels perfectly insulated and done no soft work cause a drop of इतना इंथैल्पी, डेल्टा एच दिया हुआ है zero point eight, steam from entry to exit. If the kinetic energy of steam at entry negligible, kinetic energy को नेग्लिजिबल कर दिया एंट्री के समय में तो वेलोसिटी बताना था आपको, इसको डायरेक्ट याद रख सकते हैं। कैसे, जब इस टाइप कंडीशन होगा ना तो उसमें लगाना पड़ता है ना कंटिन्यूटी इक्वेशन जो लगता है उसको डायरेक्ट रिजल्ट आप याद कर सकते हैं। कैसे, चलिए इसको सिंपल निकालना है, वेलोसिटी ऑफ द स्टीम निकालना एग्जिट पे, तो चौवालीस पॉइंट बहत्तर इंटू डेल्टा एच आप डेल्टा लगा सकते हैं, डायरेक्ट फार्मूला ये है, कर सकते हैं आपको, ठीक है। अब पूरा नहीं लगाने से V one square plus two G plus M G H equal ये नहीं करना है, डायरेक्ट आप इतना कर दीजिए। यदि नेग्लिजिबल बोला काइनेटिक एनर्जी यहाँ तो चौवालीस पॉइंट बहत्तर इंटू डेल्टा एच, तो सिंपल आप लगा लीजिए चौवालीस पॉइंट बहत्तर into under root of delta H दिया ही हुआ जीरो पॉइंट आठ, जीरो पॉइंट आठ, इसको चेंज कर लीजिएगा जूल पिलो में थाउजेंड से इंटू करके, ठीक है, उसको सॉल्व कीजिएगा तो देखिएगा आएगा बीस metre per second. For a single stage impulse turbine having nozzle angle a maximum blade efficiency under ideal condition is given, कितना होता है, किसका पूछा है, सिंगल स्टेज इंपल्स टर्बाइन, तो कॉस स्क्वायर अल्फा, ठीक है, maximum blade efficiency under ideal condition given cos square alpha.
Mass flow rate through nozzle maximum the pressure ratio कितना होगा तो आपको बताना है। तो P two upon P one is equal to two upon N plus one N upon N minus ध्यान कैसे रखना, देखिए इसका नीचे में एन प्लस वन आ रहा है तो यहाँ भी नीचे में एन माइनस वन आएगा, ठीक है, यही कन्फ्यूजन थोड़ा है। तो P two upon P one is equal to two times of N plus one, फिर ऊपर में N upon N minus one, upon में आ रहा है, ये भी अपॉन में एन प्लस वन आ रहा है, इसमें भी अपॉन में एन माइनस वन आ रहा है, तो ध्यान दें अपॉन में आएगा, ठीक, ऊपर नहीं आएगा। इसका मतलब बी और सी में कन्फ्यूजन होता है, इसका मतलब आंसर बी हो जाएगा। ब्रेटन साइकिल का एफिशिएंसी बताना आपको, तो सबका एफिशिएंसी याद रखना है। ऑटो का कौन होता है, डीजल का कौन होता है, ब्रेटन का कौन होता है, ब्रेटन का कौन होता है, देख लीजिए वन माइनस आर के power gamma minus one upon gamma, इसका आंसर डी हो जाएगा। Output in a gas turbine cycle 80 kilo joule दिया हुआ है, तो कंप्रेसर वर्क कितना दिया हुआ है, वेयर द हीट सप्लाइड इतना, द थर्मल एफिशिएंसी है ना। चलिए चलिए थर्मल एफिशिएंसी कितना बताना आपको, तो एफिशिएंसी क्या होता है, net work upon Q supplied है होता है, नेट एफिशिएंसी होता है। तो नेटवर्क कितना हो जाएगा, नेटवर्क देख लीजिए 800 माइनस का 500 अपॉन क्यू सप्लाइड कितना दिया हुआ 1500, सॉल्व कर लीजिए 300 अपॉन 500, जीरो जीरो कट गया, तीन पच्चे पंद्रह इंटू हंड्रेड करेंगे परसेंटेज में तो बीस पच्चे सौ, बीस percent is the right answer. सब प्रीवियस ईयर है दोस्तों, S S C, A E, J E, B S C जो भी है सब पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो propulsion efficiency of a jet engine is given by where U is the flight velocity and V the jet velocity. तो क्या होगा बताना, तो, तो two times of flight velocity upon sum of flight velocity upon jet velocity. याद रखना है जो टू टाइम्स होगा वो फ्लाइट वेलोसिटी होगा ऊपर में, टू you flight velocity, हो सके यहाँ भी कर दे आपको कन्फ्यूजन के लिए, फ्लाइट वेलोसिटी को भी कर दे और जेट वेलोसिटी को यू कर दे, तो कन्फ्यूज मत होइएगा। ऐसे याद रखिए टू टाइम ऑफ ऊपर में फ्लाइट होना है, two time of flight velocity upon दोनों का सम हो जाएगा। चलिए ये इंपॉर्टेंट रेशियो, इंपॉर्टेंट formula है, इस पर क्वेश्चन आएंगे आपको कंफर्म आएगा यहाँ से, ठीक है। देख लीजिए आप वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी निकालना तो क्या होता है, <laughs> वन प्लस क्लियरेंस रेशियो एन होता है माइनस क्लियरेंस रेशियो फिर pressure higher upon pressure lower के पावर वन बाई एन एन होता है। One plus clearance ratio minus clearance ratio के इंटू में P higher upon P lower, ध्यान देना यहाँ पी हायर होगा, pressure higher pressure upon lower pressure के पावर वन बाई एन। तो देख लीजिए कौन सा होगा, इस हिसाब से कौन सा बी नहीं लग रहा है, इसको खोल देंगे ब्रैकेट को, यही होना, यही बन जाएगा।
नहीं बनाइए तो इसका answer B is the right answer, ठीक है। In a two stage reciprocating air compressor the suction and delivery pressure are one bar and चार bar respectively for the maximum efficiency. Maximum efficiency अभी बताएं, एफिशिएंसी पूछेगा तो अंडर रूट कर देना दोनों का, प्रेशर हो या टेम्परेचर हो, अंडर रूट कर देना है, ठीक है। चार तो कितना जाएगा, दो, तो कौन सा है, बी सी इधर है। तो थोड़ा ध्यान देना, बेसिक क्वेश्चन पूछ रहा है, जो थोड़ा थोड़ा बहुत आपको न्यूमेरिकल पता है, formula पता है तो आराम से बना दीजिएगा। ज़्यादा घुमाया हुआ क्वेश्चन है कि B P S C A E में पूछा हुआ क्वेश्चन, ये मेंस का क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। जब मेंस का स्टेप को पूछ रहा है तो, तो jssc जे एम तो इस टाइप पूछेगा ही पूछेगा। तो optimum intermediate pressure P two in two stage air compressor दिया हुआ, P one is equal to and P three दिया हुआ इतना, such that delivery pressure equal to कितना हुआ, सेम ही अंडर रूट कर दो इसको, P one into P two, delivery pressure यही होता है, तो कितना है पी वन चार, पी टू नौ, अंडर रूट ऑफ छत्तीस, तो कितना हुआ छः बार। तो आप लोग ध्यान देख लीजिए, इस टाइप का क्वेश्चन बन रहा है। तो इस टाइप का क्वेश्चन आपका एग्जाम में आएगा। तो न्यूमेरिकल का पार्ट हम लोग स्टार्ट कर दिए हैं, अभी आठ पार्ट वन है, तो धीरे हम लोग करेंगे। तो अभी अभी एग्जाम आपका नहीं है तो जरूर देखिए, यकीन मानिए आपको फ़ायदा ही फ़ायदा मिलने वाला है, ठीक है दोस्तों। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए कोई भी अपडेट पाने के लिए, या फिर हम लोग jssc je के टॉपिक हम लोग कब कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जी के जी एस भी क्वेश्चन डालने लगे हैं, जो जो इंपॉर्टेंट लग रहा है हमको ये क्वेश्चन बन रहा है वो तो डाल रहे हैं, ठीक है। तो देख के जाइएगा, उसका प्लेलिस्ट बना हुआ है इसका jssc je के नाम से जाके देखिए, ठीक है दोस्तों। और यदि पीडीएफ वगैरह चाहिए तो हमारा टेलीग्राम jsscwallah, jsscwallah गैप नहीं देना, ठीक है, W A double L A H jsscwallah आपको चैनल मारिएगा, उसमें जुड़िएगा, टेलीग्राम है, बीच में ध्यान दें गैप नहीं देना है, यहाँ पे गैप नहीं देना है आपको, सीधा लिखना jsscwallah, या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे आपको, ठीक है। चलिए तो आप लोग तैयारी करते रहिए, बाकी देखते हैं आज का एग्जाम है, आज का क्या है सीन, कैसा कैसा क्वेश्चन आया पता करके बताते हैं आप लोगों को, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।